Hello friends, welcome to Quant Study. आज हमारे संकल्प बैच का थर्ड डे है और उसमें आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारा SIMPLIFICATION का पार्ट थर्ड, जो कि होगा बोर्ड मास पे, फ्रैक्शंस पे और कुछ मिसलिनियस टाइप के क्वेश्चन पर बेस्ड। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो पहले मैं आपको फ्रैक्शंस का कंसेप्ट बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़ आती है कि फ्रैक्शन होता क्या है। तो मैंने यहाँ पर लिखा है a portion of a number is called fraction, यानी कि एक नंबर है उसका जो कुछ हिस्सा होगा उसे हम फ्रैक्शन कहेंगे। उसमें एक डिनोमिनेटर होगा, एक न्यूमिनेटर होगा। ये क्या चीज़ें हैं ये भी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो उसमें जो डिनोमिनेटर होगा हम उसे एज्यूम करेंगे कि वो कंप्लीट नंबर है, और जो न्यूमिनेटर होगा वो उस कंप्लीट नंबर का वो वाला हिस्सा होगा जिसकी क्वेश्चन में बात की गई होगी। जैसा कि इन्होंने कहा है कि वन थर्ड ऑफ 63 हमें बताइए, तो यहाँ पे हमारे पास कंप्लीट नंबर है 63। अब बात करें कि वन थर्ड में न्यूमिनेटर क्या होगा और डिनोमिनेटर क्या होगा, तो जो नीचे वाला हिस्सा होता है उसे हम कहते हैं डिनोमिनेटर और जो ऊपर वाला हिस्सा होता है उसे हम कहते हैं न्यूमिनेटर। ठीक है, तो मैंने आपको डेफिनेशन में बताया कि denominator is believe to be a complete number. तो अगर हम वन बाई थर्ड ऑफ 63 की बात करें तो हम एज्यूम करेंगे कि ये जो 3 है ये एक कंप्लीट नंबर है और इसका एक हिस्सा हमें निकालना है। यानी कि अगर 63 एक कंप्लीट नंबर है और हम हमारी फ्रैक्शन में 3 को एक कंप्लीट नंबर मान रहे हैं तो हम इनको कंपेयर कर सकते हैं और इसका हमें एक हिस्सा निकालना है। तो यानी कि 63 को जब हम 3 से डिवाइड कर देंगे 21 होगी वो वैल्यू जो एक हिस्से की वैल्यू होगी। ये एक तरीका है। ऐसे टाइप के क्वेश्चन को आपको इस तरीके से सॉल्व नहीं करना है। ऐसे टाइप के क्वेश्चन तो आप सीधा-सीधा भी कर सकते हैं, जैसे कि वन थर्ड ऑफ 63, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, तो आपने 63 किया तो 3 से इसको कहा था 21, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ गई सीधा सीधा 21। जो पहले तरीका मैंने बताया वो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस के लिए होता है, वैसे क्वेश्चंस आपको आएंगे रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर में, पर फिलहाल के लिए मैंने वो चीज़ आपको बता दी, उसको अभी फिलहाल के लिए आपको याद करने की जरूरत नहीं है। मैंने बस आपका ये कंसेप्ट क्लियर करना था कि अगर हम डिनोमिनेटर को कंप्लीट नंबर माने तो उसका यूज़ हम कैसे कर सकते हैं। ऐसे टाइप के क्वेश्चंस का सोल्यूशन ये है। ठीक है, तो वन थर्ड ऑफ 63 इज 21। नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि if 60 is one fifth of a number then what is exact number, यानी कि 60 जो है वो वन फिफ्थ है एक नंबर का, तो हमें बताना है एग्जैक्ट नंबर क्या होगा। ठीक है, तो सीधी सी बात है 60 into five is equals to three hundred, यानी कि 300 जो है वो एक नंबर होगा। ये आ गया एक तरीका। ये इतना आसान क्वेश्चन आपको पेपर में आता नहीं है, आपको पेपर में काफ़ी मोल्ड होकर क्वेश्चन आएगा। उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है अब मैं आपको वो तरीका भी बता देता हूँ जो मैंने आपको कहा था कि जिसमें हम डिनोमिनेटर को कंप्लीट नंबर मानते हैं। तो मैंने आपको बताया कि वन फिफ्थ में हम इसे कंप्लीट नंबर मानेंगे। अब इन्होंने क्वेश्चन में कहा कि 60 is one fifth of a number, यानी कि 60 वो कंप्लीट नंबर नहीं है, 60 वन फिफ्थ है। अगर हम 5 को कंप्लीट नंबर मानेंगे और 1 जो है वो एक हिस्सा है 5 का, तो 1 की वैल्यू 60 होगी, क्योंकि उन्होंने भी क्वेश्चन में यही कहा है कि 60 जो है वो नंबर का जो एक एग्जैक्ट नंबर है उसका एक हिस्सा है। वो कितना हिस्सा है? वन फिफ्थ, यानी कि अगर 5 वो कंप्लीट नंबर होगा तो 60 जो होगा वो उसका एक हिस्सा, एकवां हिस्सा होगा। ठीक है, तो हमने एक को कंपेयर किया 60 से, हमें चाहिए एग्जैक्ट नंबर, तो 5 की वैल्यू आ जाएगी 60 इंटू पाँच विच इज़ थ्री हंड्रेड। आप दोनों तरीकों से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, if 60 is increased by one fifth of itself then what is new fraction. ठीक है, if 60 is increased by one fifth of itself then what is new fraction. तो न्यू फ्रैक्शन तो हमारी कुछ नहीं, हमारा नया ही नंबर आ गया 72, तो हमारा 72 होगा हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, अब वो वाला तरीका जिसमें मैंने आपको बताया कि डिनोमिनेटर को हमें कंप्लीट नंबर लेना होता है। तो वन फिफ्थ में इन्होंने कहा है कि नंबर ही 60 है। पिछले क्वेश्चन में कहा था कि 60 जो है वो एक हिस्सा है कंप्लीट नंबर का, इसमें इन्होंने कहा है कि 60 ही कंप्लीट नंबर है। तो 5 जो होगा डिनोमिनेटर, इसको हम कंपेयर करेंगे 60 से, 5 की वैल्यू 60 है तो 1 की वैल्यू आ जाएगी 12। अब इन्होंने कहा है कि 60 इज इंक्रीज्ड बाय, यानी कि इस फ्रैक्शन में अगर 5 कंप्लीट नंबर है तो वो 1 से इंक्रीज हो रहा है, यानी कि हमें 6 की वैल्यू निकालनी है। 5 की तो हमारे पास 63, 1 की है 12, तो हम 5 प्लस 1 कर देंगे, यानी कि 12 प्लस 60, और हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा 72। दोनों तरीके आसान हैं, दोनों तरीके अपनी तरफ से सही हैं। आपको जो तरीका अडॉप्ट करना है आप अडॉप्ट कर लो। इस time आप नॉर्मल तरीके से भी कर सकते हैं, पर रेशियो प्रोपोर्शन में आपको इस पैटर्न से करना ही पड़ेगा।
अब हम देखेंगे हमारी जो फ्रैक्शन की नेक्स्ट टाइप है जो कि है मिक्स्ड फ्रैक्शन।
तो मिक्स्ड फ्रैक्शन कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहला रूल तो यही होता है कि जो न्यूमिनेटर होता है वो हमेशा डिनोमिनेटर से बड़ा बड़ा होना चाहिए, तभी आप उसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर पाएंगे, अदरवाइज आप उसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट नहीं कर सकते। मिक्स्ड फ्रैक्शन का पैटर्न कुछ ऐसा होता है, सबसे नीचे डिनोमिनेटर तो आपको आता ही है, पता ही है कि क्या होता है। इस तरफ आएगा क्वोशेंट और सबसे ऊपर आएगा रिमाइंडर। अब ये क्वोशेंट और रिमाइंडर क्या है ये मैं आपको अभी क्लियर कर देता हूँ। देखिए, अगर हमें 70 को 9 से डिवाइड करना है तो हम जनरली स्कूल time में हमने जो सीखा है हम कैसे करते थे, 70 ऐसे लिखते थे, 9 यहाँ पर लिखते थे, और हम पहले 70 से एक छोटा नंबर और 70 के जो नियरेस्ट है वो नंबर ढूंढते थे जो 9 के टेबल में आ रहा है। ठीक है, तो हम 9, हमें पता है 9 7 से 63 है, हम ऊपर लिखते थे 7 और हम यहाँ लिख देते थे 63, और हमारे पास जो बचता था 70 से माइनस करके उसको हम यहाँ लिख देते थे। ठीक है, अब इसमें क्वोशेंट क्या है, क्वोशेंट वो है जो हमने 9 के साथ मल्टीप्लाई करके ऊपर लिखा है।
यानी कि सेवन जो है वो हमारा आ गया क्वोशेंट जो ऊपर लिखा है। और रिमाइंडर क्या है? रिमाइंडर वो है जो हमने 70 से माइनस किया जब 63 को, तो जो रिजल्ट आया वो हुआ रिमाइंडर। देखिए इसमें डिविडेंड और डिवाइजर का कंसेप्ट भी मैं आपको बता सकता हूँ, पर चार नई टर्म्स याद करने से अच्छा है कि आप डिविडेंड और डिवाइजर को न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में के कंसेप्ट में ही रहने दीजिए, क्योंकि वो मैंने आपको अच्छे से क्लियर किया हुआ है। ठीक है, तो 70 है न्यूमिनेटर, 9 है डिनोमिनेटर, हम इसमें डिविडेंड और डिवाइजर में नहीं जाएंगे। बस आपको याद रखना है नाइन को, नाइन के साथ हमने जिस नंबर को मल्टीप्लाई किया वो है क्वोशेंट, और जो 70 से 63 माइनस करने के बाद जो पोर्शन आया, जो रिमेनिंग पोर्शन आया, उसे हम कहते हैं रिमाइंडर, क्योंकि रिमाइंडर हमने वर्ड ही लिया है रिमेनिंग से। ठीक है, तो अब मैंने आपको पैटर्न बताया था, पैटर्न कैसा था? पैटर्न कुछ था ऐसा कि क्वोशेंट यहाँ पे आएगा, डिनोमिनेटर नीचे आएगा और रिमाइंडर ऊपर आएगा। तो हमने देखा कि डिनोमिनेटर क्या है, डिनोमिनेटर तो नाइन ही था क्योंकि सेवेंटी बाय नाइन है, तो नाइन हमने नीचे लिखा। क्वोशेंट क्या है, ये वाला जो पोर्शन होता है इसे हम क्वोशेंट कहते हैं, वो यहाँ पे लिखा, और रिमाइंडर जो सबसे ऊपर लिखा। अब आप इसको रिवर्स भी करके देख सकते हैं। देखिए nine into seven is equals to sixty three plus seven is equals to seventy, तो वो वापस हमारी फ्रैक्शन बन गई सेवेंटी बाय नाइन। ठीक है, इसी को कहते हैं सिंपल फ्रैक्शन को मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना।
तो अब हमारा आ गया मल्टीप्लिकेशन ऑफ फ्रैक्शन और कंसेप्ट ऑफ एलसीएम, यानी हम एलसीएम कैसे लेते हैं। ठीक है, मल्टीप्लिकेशन तो बिल्कुल बेसिक है। मल्टीप्लिकेशन न्यूमिनेटर जो है वो डिनोमिनेटर से कैंसिल आउट होता है अगर वो सेम टेबल में आ रहे हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास four by five into seven by eight में फोर जो है टू से काट देगा, तो हमारी पहले वाले पोर्शन का आंसर आया सेवन बाई टेन। फिर दूसरे वाला फ्रैक्शन लेंगे three by five into one by six two, इसका आ गया वन बाई टेन। अब बात करते हैं कि इनका सम कैसे होगा। पहले आया था सेवन बाई टेन, दूसरे वाले का आया वन बाई टेन। अब हम लेंगे इसका एलसीएम। सो एलसीएम वो एक चीज़ होती है जो डिनोमिनेटर्स के टेबल में एक कॉमन नंबर आ रहा है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेन और टेन डिनोमिनेटर हमारा दोनों सेम ही है, तो टेन के टेबल में एक कॉमन नंबर टेन ही आ सकता है। ठीक है, टेन भी आ जाता है, ट्वेंटी थर्टी कुछ भी आ जाता है, पर हम छोटे से छोटा नंबर लेते हैं तो टेन ही आएगा इसका डिनोमिनेटर। यहाँ पे लिखा हमने टेन ही। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, जो जब हमारा डिनोमिनेटर सेम होता है ना, जो एलसीएम के सेम होता है ये चीज़, तो इसको हम कहेंगे एलसीएम। अब देखिए, अब जो हमारी इंडिविजुअल फ्रैक्शन है उसका डिनोमिनेटर जो है वो हमारे एलसीएम के सेम होगा, तो न्यूमिनेटर एज इट इज़ आ जाएगा। नेक्स्ट फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर एलसीएम के सेम है तो न्यूमिनेटर एज इट इज़ आ गया। तो टोटल हमारी फ्रैक्शन बन गई ten by eight which is equals to four by five. तो इस फ्रैक्शन का आंसर है हमारा फोर बाई फाइव। अब मैं आपको एक और एग्जांपल दे देता हूँ जिसमें हमारे डिनोमिनेटर्स जो होंगे वो अलग-अलग होंगे। फॉर एग्जांपल आपके पास एक फ्रैक्शन है फोर बाई सेवन, एक फ्रैक्शन है फाइव बाई एट, ठीक है। तो अब देखिए सेवन एट दोनों अलग अलग डिनोमिनेटर आ गए, हमारे दोनों डिनोमिनेटर डिफरेंट हैं। एक और चीज़, सेवन एट इनके टेबल में कॉमन नंबर क्या होगा, इनके टेबल में एक कॉमन नंबर वही होगा जो इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन होगी, यानी कि सेवन एट ज़ा फिफ्टी टू आ गया हमारा एल सी एम। अब देखिए
न्यूमिनेटर कैसे आएगा ऐसे क्वेश्चन में जहाँ पर हमारा एलसीएम दो नंबर्स के मल्टीप्लिकेशन से आ रहा है, तो न्यूमिनेटर हमारा आएगा इनकी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने से, यानी कि four into eight plus five into seven.
तो हमारी फाइनल फ्रैक्शन क्या होगी, एट फोर ज़ा थर्टी टू, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव डिवाइडेड बाई फिफ्टी टू, यानी कि सिक्सटी सेवन बाई फिफ्टी टू होगी हमारी फाइनल फ्रैक्शन। ये आ गई दो डिफरेंट डिनोमिनेटर्स के लिए एलसीएम कैसे लेते हैं, ठीक है। एक और एग्जांपल बताता हूँ। सपोज कर लीजिए हमें वन बाई थ्री और सेवन बाई नाइन की एडिशन करनी है, तो एलसीएम में एक हमें ऐसा नंबर चाहिए जो इन दोनों डिनोमिनेटर्स के टेबल में आता हो। तो हम देख सकते हैं कि थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, नाइन वन ज़ा नाइन होता है, ठीक है। तो नाइन जो है एक ऐसा नंबर है जो दोनों के टेबल में आ रहा है, तो हमने नाइन ले लिया हमारा एलसीएम। अब देखिए थ्री को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि नाइन आएगा, थ्री को हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से तो नाइन आएगा, तो न्यूमिनेटर को भी हम उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे। नेक्स्ट नाइन को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन आएगा, नाइन को हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन आएगा, तो न्यूमिनेटर को भी हम वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारी फाइनल फ्रैक्शन आ जाएगी टेन बाय नाइन, ठीक है। ये वो नंबर जैसे थ्री के टेबल में नाइन आता था, ऐसे नंबर के भी मैंने आपको फ्रैक्शन की एडिशन करना बता दी। नेक्स्ट ऐसे नंबर जिनकी हमें मल्टीप्लिकेशन नहीं आती, ठीक है, उन लोग उन नंबर्स का एलसीएम कैसे निकालना है, जैसे कि one by eighteen plus three by twenty one. हमें एटीन का टेबल नहीं आता, हमें ट्वेंटी वन का टेबल नहीं आता, ऐसे केसेस में क्या करेंगे, हम एटीन और ट्वेंटी वन साइड में लिख लेंगे, इनका एलसीएम चाहिए हमें। हमें पता है दोनों नंबर थ्री के टेबल में आते हैं, तो हमने थ्री सिक्स ज़ा एटीन कर दिया, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन कर दिया। अब ये दोनों नंबर किसी के टेबल में कॉमन नहीं आते, ठीक है, तो इन्हीं तीन नंबर्स को हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा एलसीएम आ जाएगा, यानी कि हमारा एलसीएम होगा थ्री इंटू सिक्स इंटू सेवन, तो हमारा एलसीएम होगा वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। अब देखिए वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स हमने एलसीएम में लिख दिया। अब कैसे निकालना है कि वन के, अब हमें एटीन का टेबल तो आता नहीं, एटीन के टेबल में हम वन ट्वेंटी सिक्स कहाँ ढूंढते रहेंगे, तो हम कैसे निकालेंगे कि वन के साथ क्या मल्टीप्लाई होगा, हम कैसे निकालेंगे। देखो यहाँ पर है हमारे पास डिनोमिनेटर एटीन, हम क्या करेंगे इन तीन नंबर में 18 बनाने की कोशिश करेंगे। इन तीन नंबर में 18 कैसे बना? सिक्स थ्री ज़ा एटीन, ठीक है। तो बचा हुआ नंबर कौन सा था? बचा हुआ नंबर था सेवन, तो वही सेवन हो जाएगा वन के साथ मल्टीप्लाई। अब 21 का केस पकड़ते हैं, एक ऐसा नंबर जो थ्री के साथ मल्टीप्लाई होगा। 21 कैसे बनता है? सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, बचा हुआ नंबर कौन सा है? सिक्स, तो वही सिक्स इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा। Seven plus eighteen divided by one twenty six which is equals to twenty five divided by one twenty six हमारा आंसर होगा। तो अभी तक हमने दो नंबर्स के एलसीएम निकालना सीखे थे। बाय चांस आपको एक ऐसा क्वेश्चन आ गया जिसमें आपको तीन नंबर्स की एलसीएम निकालनी हो, जैसे कि सेवन बाई थर्टी, इसको भी हमने ऐड करना है, तो क्या करेंगे हम? वैसे ही तीन नंबर्स ले लेंगे, एटीन, ट्वेंटी वन, थर्टी ले लिया हमने। हमें पता है थ्री के टेबल में आते हैं, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन और थ्री टेन ज़ा थर्टी। अब देखिए सिक्स और टेन जो हैं वो टू के टेबल में आ सकते हैं पर सेवन नहीं आता, तो सेवन को हम एज इट इज़ रहने देंगे, बाकी वाले नंबर को हम टू से डिवाइड कर देंगे। तो टू से हमने किया टू थ्री ज़ा सिक्स, सेवन एज इट इज़ रहेगा, टू फाइव ज़ा टेन। अब थ्री फाइव सेवन किसी भी टेबल में नहीं आते, तो हमारा फाइनल एलसीएम होगा थ्री इंटू टू यानी कि ये दो number into three into seven into five यानी कि ये तीन नंबर, तो सिक्स थर्टी होगा हमारा एलसीएम। सिक्स थर्टी हमने हमारा एलसीएम लिख दिया। अब वही चीज़ अप्लाई करनी है हमें, एटीन ट्वेंटी वन थर्टी का नंबर नहीं आता, वन के साथ कौन सा नंबर आएगा, तो हम एक दो तीन चार पाँच, इन पाँच नंबर्स में से एटीन निकाल देंगे, बाकी जो नंबर्स बचेंगे उनकी मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, यानी कि थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन हमने निकाल दिया, बाकी दो नंबर बचे हमारे पास सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो इस ब्रैकेट में भी थर्टी फाइव आ जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं थ्री के साथ कौन सा नंबर मल्टीप्लाई होगा, तो इन पांच नंबर में से हम ट्वेंटी वन निकाल देंगे, तो हमें पता है सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होता है, बाकी बचे हुए नंबर यानी कि फाइव टू थ्री इनकी मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, फाइव टू ज़ा टेन, थ्री ज़ा थर्टी, तो इधर आ जाएगा थर्टी। नेक्स्ट थर्टी बनाएंगे, थर्टी कैसे बनता है, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी होता है, तो थ्री टू ज़ा सिक्स और सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, हमारे पास नंबर बचा सेवन थ्री, यानी seven into three twenty one जो होगा वो हमारा सेवन के साथ मल्टीप्लाई यानी कि न्यूमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो फाइनल हमारी क्या फ्रैक्शन बन जाएगी, thirty five plus ninety plus one forty seven divided by six thirty. इसको सॉल्व करना, जो भी आंसर आएगा वो होगा आपकी इन तीन नंबर्स का एडिशन। अब अगर इधर प्लस की जगह माइनस होता तो क्या करते, तो हम इस पोजीशन पे प्लस की जगह माइनस कर देते, सिंपल, और कुछ कंसेप्ट नहीं है, बाकी सब सेम कंसेप्ट लगना है। बस जहां जहां आपको प्लस का साइन दिखेगा वहां प्लस ऐड करोगे, जहां जहां माइनस का साइन दिखेगा वहां आप माइनस ऐड करोगे।
देखिए ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन का है फॉर्म है, तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन की फॉर्म हम अलग तरीके से करेंगे, मल्टीप्लिकेशन की अलग तरीके से करेंगे। ये जो है जैसे ये आपको क्वेश्चन सामने दिख रहा है, मैंने सबसे पहली लाइन में लिखा है टू वन बाई टू को हम ऐसे भी लिख सकते हैं two plus one by two, इसका वही मतलब बनेगा आ जाके two one by two, three, three by four को हम three plus three by four लिख सकते हैं। वैसे ही सिक्स फाइव बाई एट को हम six plus five by eight लिख सकते हैं। अब इसका फ़ायदा क्या होगा, नॉन फ्रैक्शन वाले नंबर को हम अल-, अलग ऐड और सब्ट्रैक्ट कर देंगे और फ्रैक्शन वाले नंबर्स को हम एलसीएम लेके जो भी तरीका होता है उसे अलग ऐड या सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो इन क्वेश्चंस को जिसमें एडिशन या सब्ट्रैक्शन करनी है उसमें आपको कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, उसमें आप सीधा सीधा क्वेश्चन भी कर सकते हैं। देखिए टू वन बाई टू को two plus one by two लिखा, माइनस थ्री इसको हमने ब्रैकेट में लिख लिया three plus three by four, क्योंकि जब ब्रैकेट हटेगी तो इनके साइन चेंज होंगे। वैसे ही सिक्स फाइव बाई एट को six plus five by eight लिखा, जब ब्रैकेट खोली तो minus three minus three by four हो गया। अब टू थ्री सिक्स को हमने अलग कर दिया और इनको ऐड या सब्ट्रैक्ट कर दिया, जिसका रिजल्ट आया फाइव, और बाकी जो फ्रैक्शन वाली वैल्यूज़ हैं उसका हमने एलसीएम लिया और उन्हें सॉल्व करने के बाद हमारे पास आया सेवन बाई एट, जिसको हम लिख सकते हैं फाइव सेवन बाई एट सीधा सीधा भी, क्योंकि सोल्यूशन के स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था कि किस नंबर को हम कैसे लिख सकते हैं। और जब हम इसे मिक्स फ्रैक्शन को नॉर्मल में कन्वर्ट करेंगे तो मैंने ये भी आपको सिखा दिया था, eight five are forty and seven उसमें ऐड करेंगे तो forty seven by eight is your answer.
अब आते हैं हमारे कंसेप्ट ऑफ अप्रॉक्सीमेशन पे। ठीक है, अप्रॉक्सीमेशन बहुत इजी कंसेप्ट है। एक नंबर के पॉइंट फाइव के ऊपर होगा तो हम उस नंबर का नेक्स्ट नंबर लेंगे, पॉइंट फाइव के नीचे होगा तो हम उस नंबर को ही ले लेंगे। यानी कि 7.87 यानी कि 7.5 से ऊपर है तो हम नेक्स्ट नंबर ले लेंगे यानी कि 8। वैसे ही 5.33 यानी कि 5.5 के नीचे है तो हम ये वाला नंबर ले लेंगे, तो 5 आ गया हमारा आंसर। ठीक है, इसी के बेस पे हम करते हैं हमारा क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा कह रहा है 63.73 को डिवाइड करना है 8.12 से। अब देखिए अगर आप 63.73 को देखो तो ये 63.5 से ऊपर है, यानी कि इसकी जगह हम लेंगे 64। वैसे ही 8.12 को देखो तो ये 8.5 से नीचे है, तो हम प्रीवियस नंबर यानी कि 8 लेंगे। तो 64 को जब हम 8 से डिवाइड करेंगे हमारा आंसर आएगा 8। बस अप्रॉक्सीमेशन का यही कंसेप्ट है, इसके ऊपर और कोई कंसेप्ट नहीं है। अब आ जाते हैं हमारा आज के टॉपिक का मेन पार्ट जो कि है बोर्ड मास। बोर्ड मास में B O D M A S छह अल्फ़ाबेट्स हैं, एक हर एक अल्फ़ाबेट का एक मतलब है और इसी प्रायोरिटी में क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। यानी कि सबसे पहले शुरुआत करते हैं बी से। बी का मतलब है ब्रैकेट।
ब्रैकेट जब भी आएगी आपको अंदर से बाहर की तरफ कैलकुलेशन करते हुए जाना है, यानी कि ये आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, बी सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होगी, तो सबसे अंदर आपको दिख रही है ये वाली ब्रैकेट, ये वाली ब्रैकेट, तो आप इन्हें सॉल्व करेंगे, जो भी इस ब्रैकेट का रिजल्ट आएगा आप इस नंबर से ऐड कर दोगे और हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। ठीक है, अभी मैं आपको करके नहीं दिखाऊंगा, हमारे आगे सीरीज में सेम क्वेश्चन भी है, मैं उस time आपको सॉल्व करके बताऊंगा। बस इस time ये याद रखो कि अंदर वाली ब्रैकेट्स पहले सॉल्व होती हैं, फिर उसको बाहर वाली ब्रैकेट के साथ हम कैलकुलेट करते हैं। सिंपल। ओ से आ गया ऑफ। ऑफ को कहते हैं हम मल्टीप्लिकेशन, जैसे three by eight of two hundred लिखा है, इसका क्या होगा, इसका मतलब होगा three by eight into two hundred, यानी कि सेवेंटी फाइव होगा हमारा फाइनल आंसर। अब ये मैंने टू हंड्रेड एट से डिवाइड कैसे किया? क्या मुझे एट का टेबल इतना आता था कि मैं टू हंड्रेड तक डिवाइड कर सकता था? नहीं। इसमें क्या ट्रिक अप्लाई की है कि मुझे पता है हंड्रेड डिवाइडेड बाय फोर होता है पच्चीस, तो मैंने न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर दिया दिमाग में ही, तो हमारा बन गया two hundred divided by eight which is also twenty five. ठीक है, बस इन्हीं ट्रिक के बेसिस पे आपकी स्पीड मैथ्स बनती है, उसका भी मैं एक अलग से सेशन लेके आऊँगा। फिलहाल के लिए बस इतना याद रखो कि इस क्वेश्चन का आंसर है सेवेंटी फाइव। नेक्स्ट आया डी से डिवीजन, एम से मल्टीप्लिकेशन, यानी कि मल्टीप्लिकेशन से पहले डिवीजन की प्रायोरिटी होगी। अब सवाल आता है कि एक मल्टीप्लिकेशन हमने पढ़ा ऑफ में, एक मल्टीप्लिकेशन पढ़ा हमने एम में, तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है, है ना, यही जो है हमें डिफरेंस ढूंढना है। इनमें बस एक छोटा सा डिफरेंस है कि ऑफ जो है वो डिवाइड से पहले आता है और मल्टीप्लाई जो है वो डिवाइड से बाद में आता है। ये देख रहे हैं आप प्रायोरिटी कि ऑफ पहले आएगा, डिवाइड बाद में, और सबसे एंड में मल्टीप्लिकेशन। यानी कि अगर हमें एक क्वेश्चन में तीनों का कॉम्बिनेशन दिया होगा तो सबसे पहले हम ऑफ को सॉल्व करेंगे, फिर हम डिवाइड को सॉल्व करेंगे और सबसे लास्ट में हम मल्टीप्लाई को सॉल्व करेंगे। आगे इसके बेस पे भी एक क्वेश्चन है, जब मैं वो क्वेश्चन आपको कराऊंगा आपका कंसेप्ट ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा। और लास्ट के दो हमारे अल्फ़ाबेट आगे ए और एस, ए का मतलब एडिशन, एस का मतलब सब्ट्रैक्शन। तो हमारी ओवरऑल ये है प्रायोरिटी, यानी हम बी से शुरू करेंगे और एस तक जाएंगे प्रायोरिटी वाइज। सबसे पहली प्रायोरिटी होगी बी की, सबसे लास्ट प्रायोरिटी होगी एस की। ठीक है, अब हम करते हैं हमारे क्वेश्चन की सीरीज शुरू। तो हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि three eight nine zero one seven का हमें क्यूब रूट निकालना है। ठीक है, अब मैंने आपको अपने सेकंड पार्ट में बताया था क्यूब रूट का कंसेप्ट। तो क्यूब रूट कैसे सॉल्व होता है, सबसे पहले हम देखते हैं हमारा लास्ट डिजिट। क्यूब रूट में टू एट, थ्री और सेवन जो है वो आपस में पोजीशंस बदलते थे, यानी अगर हमारे क्यूब रूट में सेवन दिया हुआ है तो हमारा यूनिट डिजिट, हमारे फाइनल आंसर का यूनिट डिजिट होगा थ्री। ठीक है, इतना पोर्शन करने के बाद अपने आपने अपने ऑप्शंस देखे तो ऑप्शंस में थ्री आपको सिर्फ और सिर्फ इस पोजीशन पे दिख रहा है, तो हमारा फाइनल आंसर हो गया ऑप्शन बी। आपको पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने की जरूरत भी नहीं पड़ी और आपका फाइनल आंसर आ गया। फिलहाल मैं आपको पूरा आंसर सॉल्व करना सिखाऊंगा क्योंकि हमें क्यूब रूट भी सीखने हैं और उनकी भी प्रैक्टिस करनी है। सबसे पहले चीज़ हमने देख ली कि हमारा लास्ट पोजीशन जो है, जो हमारी वंस पोजीशन होती है वो आई थ्री, फिर क्यूब रूट है तो तीन नंबर छोड़े थ्री एटी नाइन। तो हमने देखना है एक ऐसा नंबर जिसका जो क्यूब है वो थ्री एटी नाइन से कम हो और इसके नियरेस्ट हो। ठीक है, तो ऐसा कौन सा नंबर है जो थ्री एटी नाइन से कम है और उसके नियरेस्ट भी है। हम शुरुआत करते हैं पाँच के क्यूब से। पाँच का क्यूब होता है वन ट्वेंटी फाइव, छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, सात का क्यूब होता है थ्री फोर्टी थ्री, आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह। तो पाँच सौ बारह तो क्लियरली थ्री एटी नाइन को एक्सीड कर रहा है, तो एट से जस्ट एक स्टेप पहले यानी कि थ्री फोर्टी थ्री जो कि थ्री एटी नाइन से छोटा भी है और उसके नियरेस्ट भी है, वही हमारा इस पोजीशन पे आएगा और हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा सेवेंटी थ्री, जो कि ऑप्शन बी में आपको दिख रहा है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब इस क्वेश्चन पे आपको लास्ट में एट दिख रहा है, यानी कि टू आएगा हमारा यूनिट डिजिट पर, टू आपको चारों के चारों ऑप्शन में दिख रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें तो पता है कि टू आने के बाद हमें ये तीन जो डिजिट होते हैं वो स्किप कर देने होते हैं। हमें काम करना है सिर्फ टू थर्टी एट पे कि एक ऐसा नंबर जिसका क्यूब जो है वो टू थर्टी एट से छोटा है और टू थर्टी एट के नियरेस्ट है। हमारे पास छः सात आठ नौ चार नंबर हैं टेंस प्लेस पे, तो हम इन्हीं पर ही काम करेंगे। सिक्स का क्यूब होता है दो सौ सोलह, सात का क्यूब होता है थ्री फोर्टी थ्री। तो हमने देखा कि सात का क्यूब तो टू थर्टी एट को एक्सीड कर रहा है, हमारा सिक्स का क्यूब ही होगा जो इस पोजीशन पे आएगा और हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा sixty two, which is option A. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सेवनटीन का square divided by thirty four of one by two plus three by four. तो इस क्वेश्चन को मैं आपको दोनों तरीके से करके बता देता हूँ। एक तरीका गलत होगा, एक तरीका ठीक होगा। मैं जो भी तरीका पहले लिख रहा हूँ पहले से ही अज्यूम मत कर लेना कि वो ठीक होगा या नहीं होगा। मैं पूरा सोल्यूशन लिखूंगा, दोनों तरीकों से लिखूंगा और आपको बताऊंगा कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। सॉल्व करना शुरू करते हैं हम। पहले इतने पोर्शन को सॉल्व करेंगे, यानी कि seventeen into seventeen divided by thirty four.
ये आ गया हमारा सेवनटीन बाई टू, तो हमने इतने पोर्शन का लिख दिया सेवनटीन बाई टू। आगे लिखा है ऑफ वन बाई टू, यानी कि मल्टीप्लिकेशन होगी वन बाई टू से, तो हमारा ये आ गया सेवनटीन बाई फोर। और नेक्स्ट लिखा है प्लस थ्री बाई फोर, तो सेवनटीन बाई फोर को हमने थ्री बाई फोर से ऐड किया, हमारा आ गया ट्वेंटी बाई फोर। कैसे? क्योंकि हमारे जो दोनों डिनोमिनेटर है वो सेम है, तो एलसीएम भी वही आएगा। ट्वेंटी बाई फोर होता है फाइव के बराबर, जो कि क्लियरली हमें ऑप्शन ए में दिख रहा है। पर क्या ये हमारा फाइनल आंसर है? अभी देखते हैं, अभी हम श्योर नहीं है। दूसरा तरीका बताता हूँ मैं। बॉडमास के अकॉर्डिंग ऑफ पहले आएगा डिवाइड से, ठीक है, तो बॉडमास इस पे अप्लाई करके देखते हैं। सेवनटीन का square divided by thirty four of one by two plus three by four. तो ऑफ को हमने सॉल्व किया पहले, यहाँ पर आया seventeen, seventeen into seventeen divided by seventeen, क्योंकि ऑफ के बाद डिवीजन की जो है पहली प्रायोरिटी है, इसको काटा तो सेवनटीन प्लस थ्री बाई फोर यानी कि sixty eight plus three by four. ये कैसे आया? मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई किया इसको, और सेवनटीन के नीचे तो वन ही था डिनोमिनेटर में, तो वन को जब आप थ्री से क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री ही रहेगा, ठीक है। तो सेवनटीन को फोर से मल्टीप्लाई किया, हमारे पास सिक्सटी एट आया, थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास थ्री आया। सिक्सटी एट प्लस थ्री होता है सेवेंटी वन बाई फोर, तो सेवेंटी वन बाई फोर हमारा है ऑप्शन बी में। अब हमारा कौन सा वाला ऑप्शन ट्रू होगा? हमारा वो वाला ऑप्शन ट्रू होगा जो हमने बोर्ड मास अप्लाई करके निकाला है। बेशक ये वाला जो हमारा आंसर है फ्रैक्शन में नहीं आ रहा और दिखने में हमें ज़्यादा करेक्ट लग रहा है, पर ये वाला आंसर जो है हमारा कंप्लीटली फॉल्स है। हमारा ट्रू आंसर है seventy one by four which is option B. ठीक है, हमारा फाइनल आंसर आ गया सेवेंटी वन बाई फोर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 46 का square minus square root plus something minus something, यानी कि इसमें हमें बॉडमास देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एडिशन सब्ट्रैक्शन में इतना फ़र्क नहीं पड़ता। हमें हमारे मेन कंपोनेंट होते हैं ये तीन, इन तीन में पंगा नहीं पड़ना चाहिए। एडिशन सब्ट्रैक्शन एक ही चीज़ होती है, पहले आप ऐड करो फिर उनको एंड में माइनस कर दो या ऐड माइनस साथ साथ चलाओ, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो सबसे पहले हमने लिखा 46 का स्क्वायर क्या होता है। 46 का स्क्वायर कैसे निकालेंगे कि चार डिजिट होगा, 50 से चार कम है और चार का स्क्वायर आ गया हमारे पास 16, तो इस पोजीशन पे हमने 16 भर दिया। तो नेक्स्ट हमारा एडिशन सब्ट्रैक्शन का बेस होता था 25, 25 से 4 कम किए हमारे पास आ गया 21, तो इन दो पोजीशन पे आ गया 21, यानी 46 का स्क्वायर आ गया हमारे पास 2116। नेक्स्ट आ गया स्क्वायर रूट ऑफ 7569, 7569 स्क्वायर रूट है। क्यूब रूट तो सीधा सीधा हमें पता चल जाता 9 का 9 ही रहना है, पर ये स्क्वायर रूट है। स्क्वायर रूट में क्या होता था 3, और इस नंबर को 10 बनाने के लिए हम 7 ऐड करते हैं, तो यानी कि यूनिट डिजिट पे हमारे पास या तो 3 आएगा या तो 7 आएगा। नेक्स्ट चीज, स्क्वायर रूट में दो नंबर छोड़े, 75 किस नंबर के स्क्वायर के करीब है और उससे छोटा भी है। सेवन सेवन ज़ा होता है 49, एट एट ज़ा होता है 64, नाइन नाइन ज़ार होते हैं 81। तो 81 तो बड़ा है क्लियरली 75 से, हमारा इस पोजीशन पे आएगा 83 और या फिर 87। अब हमें देखना है कि 83 और 87 में से कौन सा नंबर वैलिड है। तो मैंने आपको बताया था हमेशा अंदर वाले नंबर को बाहर कंपेयर करना है। अंदर वाला नंबर यानी कि जो घर में है, यानी कि आप जो घर में बैठे हो आपको कंपेयर किया जाएगा शर्मा जी के बेटे से। तो अंदर वाले नंबर का हमने जो स्क्वायर रूट निकाला था वो क्या निकाला था, एट, एट के करीब था ना ये। बाहर वाले नंबर यानी 8 से एक बड़ा नंबर उससे कंपेयर करेंगे, हमारे पास आ गया एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, ठीक है। अब अंदर वाले नंबर को बाहर वाले नंबर से कंपेयर करना है, तो 75 72 से बड़ा है या फिर छोटा है, तो दिखने में ही पता चल जाता है कि 75 जो है वो 72 से बड़ा है, तो हमारा बड़ा वाला नंबर ही हमारा फाइनल आंसर होगा। तो स्क्वायर रूट ऑफ 7569 आ गया हमारे पास 87। नेक्स्ट आता है 111 का स्क्वायर। 99 से बड़ा नंबर हो तो 5 डिजिट आते हैं, ठीक है। 111, 100 से 11 ऊपर है, 11 का स्क्वायर होता है 121, जो कि हम इन दो पोजीशंस पे भरेंगे, 1 हमने कैरी ऑन डाल दिया। नेक्स्ट नंबर इटसेल्फ होता है बेस, यानी कि 111 में हम 11 ऐड करेंगे, यानी कि 122 एडिशन में आया, एक जो है हमारे पास कैरी पे था, तो 1 2 3 2 1 आ गया हमारा 111 का स्क्वायर। तो हमारा 111 का स्क्वायर आ गया 1 2 3 2 1, और 7 का क्यूब तो हमने लर्न ही किया हुआ है, होता है 343। अब इन नंबर्स के आगे ऑपरेशन लगाते जाएंगे, यानी 2116 माइनस का है 87, अभी माइनस वाली टर्म साइड पे रख देते हैं, प्लस का है 1 2 3 2 1, ठीक है, फिर माइनस का है 343, तो माइनस का 343 माइनस वाली टर्म से ही ऐड होगा। प्लस वाली टर्म ऐड की, हमारे पास 7 आ गया, 3 आ गया, 4 आ गया, 4 आ गया, 1 आ गया, ठीक है, तो 1 4 4 3 7 आ गया हमारा प्लस का, और माइनस का हमारे पास आया चार सौ तीस, ठीक है, माइनस का। इन दोनों की जब हम एडिशन या सब्ट्रैक्शन करेंगे हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा one four double zero seven, which is clearly option C. ठीक है, ये चीज़ मेरे को बस आप लोगों को समझाने में time लगा, अदरवाइज पेपर में इतना time नहीं लगता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ अगर मैं पेपर में बैठा होता तो मैं इसको कैसे सॉल्व करता। 46 का स्क्वायर, 4 कम 16, 25 से 4 कम 21, स्क्वायर रूट ऑफ 7569, 3 या फिर 7, दो छोड़े, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, एट नाइन ज़ा seventy two, seventy five is greater than seventy two, बड़ा नंबर, ये माइनस का आ गया हमारे पास 87। नेक्स्ट 111 का स्क्वायर, 11 का स्क्वायर होता है 21, एक कैरी ऑन आएगा, वन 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 में वन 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 ट्वेंटी टू में वन ऐड होंगे तो 1 2 3 2 1 आएगा। ये दोनों नंबर आ गए हमारे पास एडिशन के, और 7 का क्यूब माइनस में आएगा तो इन दोनों की सब्ट्रैक्शन होगी, 7 3 4 4 1, और इसमें आ जाएगा 10, 34 और 8 होते हैं 42, और एक कैरी ऑन का आएगा तो 43। ठीक है, नेक्स्ट हम क्या करेंगे, 14437 में से 430 माइनस कर देंगे 7, ये आ गया हमारा आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आया 7 का cube into forty nine divided by seven raise to power five into seven. Okay, ये है हमारे पास क्वेश्चन और इसे हमें करना है सॉल्व। तो आप देख सकते हैं कि ये सब 7 की फॉर्म में ही है, जैसे कि 49 भी तो 7 का स्क्वायर ही होता है, है ना। तो हम एक चीज़ बता देता हूँ, जब भी हम पावर्स की बात कर रहे होते हैं तो a raise to power n into a raise to power m बन जाता है a raise to power n plus m, यानी कि seven raise to power three into seven raise to power two बन जाएगा seven raise to power three plus two, हमारे पास आ गया seven raise to power five. Next चीज a raise to power n divided by a raise to power m होती है ए एन माइनस एम, जो पहले होगा पहले वही आएगा, जो बाद में होगा बाद में वही आएगा। ठीक है, तो seven raise to power five आ गया था इन से, divided by seven raise to power five है, यानी कि seven raise to power five minus five, anything raise to power zero is one. ठीक है, इतनी टर्म सॉल्व करने पे हमारे पास आ गया 1, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 7 से, हमारा फाइनल आंसर आएगा 7। अब देखते हैं कि 7 हमारा ऑप्शन में क्या है। यहाँ पे 7 का स्क्वायर है, ये ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे 7 इंटू सेवन वन बाई टू, यानी कि seven one plus one by two seven three by two की बात चल रही है, तो ये ऑप्शन भी गलत होगा। 343 होता है 7 का क्यूब, तो ये ऑप्शन भी गलत होगा। अब आया 49 की पावर वन बाई टू, जिसको हम कहते हैं स्क्वायर रूट ऑफ 49। तो स्क्वायर रूट ऑफ 49 क्या होता है? स्क्वायर रूट ऑफ 49 होता है 7।
और सेवन ही हमारा फाइनल आंसर होना था, तो forty nine raise to power one by two हो गया हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, देखा हमने क्वेश्चन भी डिकोड किया, उसके बाद हमें ऑप्शंस भी डिकोड करने पड़े, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। ठीक है, क्लर्क में आप ऐसा क्वेश्चन एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, आप पीओ में ऐसा क्वेश्चन एक्सपेक्ट जरूर कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया one by three divided by three divided by one by six into six. ठीक है, डिवाइड की पहली प्रायोरिटी होती है। अब यहाँ पर आपको डिवाइड की दो बैक टू बैक फॉर्म दिख रही है। जब भी डिवाइड होता है ना, डिवाइड जैसे देखिए कि मैंने आपको कहा कि टू को आपने थ्री से डिवाइड करना है, तो इसको हम ऐसे कह सकते हैं कि टू को हमें मल्टीप्लाई करना है वन बाई थ्री से, क्योंकि टू को डिवाइड करोगे टू बाई थ्री आएगा, टू को वन बाई थ्री से यानी इस टर्म का रेसिप्रोकल ले लिया, उससे मल्टीप्लाई करोगे तब भी टू बाई थ्री ही आएगा। तो इसी मेथड पर हम ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जब हमारे पास बैक टू बैक डिवीजन्स के फॉर्म आ जाती है। One by three into one by three into six और लास्ट में तो है ही इंटू सिक्स, तो सॉल्व करेंगे हम, हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा फोर। बस यही था, इससे और कोई बड़ा इससे कंसेप्ट नहीं था। दिखने में बड़ा क्वेश्चन मुश्किल था क्योंकि दो फ्रैक्शन हमें नजर आ रही थी, पर जब हम सॉल्व करने लगे ये तो बच्चों वाला निकला। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया one by three into four by five plus seven by eight into four by five. अब आपके पास इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके हैं, मैं दोनों तरीके बताऊंगा। पहला तरीका है one by three into four by five, seven by eight into four by five. आप इसे इंडिविजुअली इंडिविजुअली सॉल्व करो, यानी कि इस फ्रैक्शन का आ गया हमारे पास फोर बाई फिफ्टीन आंसर और इस फ्रैक्शन का आ गया हमारे पास सेवन बाई टेन आंसर। तो मैंने आपको बताया एलसीएम कैसे लेते हैं। एक ऐसा नंबर जो फिफ्टीन और टेन दोनों के टेबल में आता हो, तो फिफ्टीन और टेन दोनों के टेबल में क्लियरली थर्टी आता है। फिफ्टीन के टेबल में थर्टी कब आता है? जब टू से मल्टीप्लिकेशन होती है, तो फोर इंटू टू आ गया। टेन के टेबल में थर्टी कब आता है? जब थ्री से मल्टीप्लिकेशन होती है, तो सेवन इंटू थ्री आ गया। हमारा फाइनल आंसर आ गया फोर टू ज़ा एट प्लस सेवन थ्री ज़ा twenty one by thirty which is equals to twenty nine by thirty, option B. ये आया एक तरीका, ठीक है, ये तरीका बिल्कुल ठीक है जो मैंने आपको अभी तक पढ़ाया, बिल्कुल उसी पर बेस है। एक और तरीका हमारे पास हो सकता है कि one by three into four by five plus seven by eight into four by five. आपने देखा four by five, four by five common है, तो आपने क्या किया, फोर बाई फाइव कॉमन है तो कॉमन ही ले लिया। One by three plus seven by eight पे आप काम करेंगे, थ्री और एट एक दूसरे के टेबल में आते ही नहीं है, तो इनका एलसीएम हो जाएगा इनका मल्टीप्लिकेशन, यानी कि एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एट वन ज़ा एट, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, यानी कि ट्वेंटी नाइन बाई ट्वेंटी फोर तो आपका आ गया इस फ्रैक्शन का। साथ में आपने फोर बाई फाइव भी कॉमन लिया था, तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, ट्वेंटी नाइन बाई थर्टी इस तरीके से भी आपका आ गया। आप दोनों तरीकों से कर सकते हैं, दोनों तरीके बिल्कुल ठीक हैं। आपको किसी भी एक तरीके में
चूज करना है, दोनों तरीके ऑलमोस्ट सेम time ही लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ये आ गया हमारा अप्रॉक्सीमेशन का क्वेश्चन। 3.07 क्या होगा, 3.5 से नीचे है तो 3 रहेगा, प्लस ब्रैकेट शुरू हुई 2.13, 2.5 से नीचे है तो 2 ही रहेगा, 2.87, 2.5 से बड़ा है तो ऊपर का नंबर आ जाएगा, डिवाइडेड बाय 6.09%, 6.09 यानी 6 ही percent of 100, bracket close is equals to what minus 16.21 जो कि 16.5 से नीचे है तो 16 ही आएगा। अब हम इस पे बोर्ड मास वाला कंसेप्ट लगाएंगे और पहले ब्रैकेट सॉल्व करना शुरू करेंगे इनर टू आउटर। ठीक है, इनर ब्रैकेट ये रही, थ्री टू ज़ा सिक्स डिवाइडेड बाय हंड्रेड से हंड्रेड कटा सिक्स, और इसको हम प्लस कर देंगे 3 से। दूसरी तरफ हमारे पास है ये चीज़, तो six divided by six is one, three में प्लस हुआ तो ये आ गया four, four is equals to question mark minus sixteen. ठीक है, तो जब 16 इस तरफ जाएगा प्लस का हो जाएगा, 16 plus four is equals to question mark, तो 20 आ गई हमारी क्वेश्चन मार्क की वैल्यू, तो ऑप्शन बी आ गया हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं हमारे एक और क्वेश्चन पर। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि वन बाई थ्री को हमने वन बाई सिक्स से डिवाइड किया और थ्री बाई एट से मल्टीप्लाई कर दिया। इसमें आपको ऑफ कहीं नहीं दिख रहा, तो जो मैंने पिछला मेथड बताया था उस मेथड से आपको इसको नहीं करना है। साथ ही आपको यहाँ पे डिवीजन की रोज नहीं दिख रही, तो आपको इसको रेसिप्रोकल वाले मेथड से भी नहीं करना है, आपको इसको बोर्ड मास के मेथड से करना है। तो पहले आएगा डिवीजन, फिर होगी मल्टीप्लिकेशन, यानी कि one by three divided by one by six, divide ऊपर हो गया, ये आ गया हमारे पास two into three by eight, तो थ्री बाई फोर आ गया हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, ये क्वेश्चन था मल्टीप्लिकेशन का। अब मैं आपको सेम क्वेश्चन दिखाने जा रहा हूँ, वहां पर मल्टीप्लिकेशन की जगह ऑफ होगा और उस एक ऑफ वर्ड की वजह से क्वेश्चन कितना चेंज हो जाएगा वो आप खुद देखना। तो आ गया क्वेश्चन हमारे सामने, पहले सॉल्व होगा ऑफ, यानी कि one by six into three by eight, one by sixteen आया। नेक्स्ट वन बाई थ्री को हमें वन बाई सिक्सटीन से डिवाइड करना है, यानी कि 16 से, से मल्टीप्लाई करना है, तो सिक्सटीन बाई थ्री हमारा फाइनल आंसर आ गया। सिर्फ एक ऑफ वर्ड की प्रेजेंस से पूरे क्वेश्चन का मतलब ही बदल गया। इसी के साथ हमारा SIMPLIFICATION चैप्टर जो है वो होता है ख़त्म, टोटली ख़त्म, 3 पार्ट्स और SIMPLIFICATION ख़त्म। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.